नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Mehra classes में। तो MP assistant professor phase one का जो रिजल्ट है, सभी सब्जेक्ट का लगभग रिजल्ट आ चुका है और इसमें सिर्फ लाइब्रेरियन और स्पोर्ट ऑफिसर का रिजल्ट आना बाकी है। इंग्लिश सब्जेक्ट का रिजल्ट जो बचा हुआ था वो भी आज की डेट में आ चुका है और काफ़ी लोग अपने जो अभिलेख पत्र हैं वो भी आयोग में सेंड कर चुके होंगे और जिन्होंने सेंड नहीं किया है उनके रिगार्डिंग एक पीएससी ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। अभिलेख पत्र भेजने संबंधित एक नया नोटिस जारी हुआ है जिसकी जानकारी आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों चलते हैं हम आगे की ओर और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट जरूर करना चाहेंगे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि जो भी लेटेस्ट अपडेट आए आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों हम चलते हैं आगे की ओर। तो जहां पर हम देख सकते हैं दोस्तों कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आपको लेकर आए हैं और ये नोटिफिकेशन आठ दस दो हज़ार चौबीस मतलब आज की डेट में ही रिलीज हुआ है। और जो अभिलेख पत्र हम भेजने वाले हैं या भेज चुके हैं वे पत्र हमारे एप्लीकेशन पर आपको मिल जाएंगे। आपको हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, Mehra Classes ऑफिशियल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिलेगी। MP assistant professor वाले आइकन में जाना है और होम साइंस वाले सब्जेक्ट में जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सभी पत्र उसमें संलग्न हैं, बिल्कुल आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल में इसके रिगार्डिंग एक वीडियो हमने ऑलरेडी पब्लिश कर दी हुई है। तो इसमें क्या हुआ दोस्तों कि जो अलग अलग सब्जेक्ट के रिजल्ट जारी हो रहे हैं ऑलरेडी आप सभी को पता है और अलग अलग डेट है अभिलेख पत्र भेजने की। यदि आप इसमें डिले करते हैं तो आपको इसमें शुल्क लग सकता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि निर्णय अनुसार आयोग द्वारा मुख्य परीक्षा लिखित परीक्षा के माध्यम से चयन प्रक्रिया पूर्ण किए जाने वाले समस्त प्रकरणों में लिखित परीक्षा में सम्मिलित होकर साक्षात्कार हेतु अर्ह घोषित किए गए केवल ऐसे आवेदक जिनके अभिलेख आयोग कार्यालय में विलंब से प्राप्त होते हैं एवं किसी कारणवश नहीं भेजे जाते हैं, तो ऐसे आवेदकों से विलंब शुल्क के साथ आयोग कार्यालय में अभिलेख जमा करने हेतु निम्नानुसार राशि निर्धारित की गई है। आयोग द्वारा घोषित परीक्षा परिणामों में साक्षात्कार हेतु अभिलेख जमा करने की निर्धारित अंतिम तिथि के पश्चात कार्यालयीन दिवस समय प्रातः दस बजे से छः बजे तक निम्नानुसार विलंब शुल्क की नकद राशि A M P T C M P T C छः के माध्यम से आयोग की लेखा शाखा में जमा करना कराने के पश्चात अभिलेख जमा किए जा सकेंगे। आयोग द्वारा सहायक प्राध्यापक परीक्षा दो हज़ार बाईस दिनांक नौ छः दो हज़ार चौबीस के संदर्भ में जारी किए गए परीक्षा परिणामों में अभिलेख भेजने की अंतिम तिथि निम्नानुसार निर्धारित की गई है। तो दोस्तों जैसे कि आप विलंब शुल्क हो मतलब आप फॉर्म भेज नहीं पाते हैं किसी कारणवश से, या फिर आपने भेज दिए आयोग नहीं पहुँचे, तो ये कंडीशन आपके साथ हो सकती है। यदि आयोग नहीं भी पहुंचते तो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपकी रहेगी और यदि आप कारणवश किसी से नहीं पहुंच पाते हैं तो वो भी आप ही की रहेगी। मतलब दोनों कंडीशन में आपको ही विलंब शुल्क देना होगा और वो भी आ, मतलब कार्यालयीन समय में जाकर ही आपको देना होगा। तो यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि संस्कृत विषय जो है सभी सब्जेक्ट की जहाँ पे जारी हो चुकी है, जहाँ पे आप देख सकते हैं आठ सब्जेक्ट की रिजल्ट जारी हो चुका है। आज की डेट में हम देखें दोस्तों तो संस्कृत का जो रिजल्ट आया था वो लिखित परीक्षा परिणाम जारी करने की तिथि है वो उन्नीस नौ दो हज़ार चौबीस और अभिलेख भेजने की जो अंतिम तिथि है दस दस दो हज़ार चौबीस, मतलब दस अक्टूबर 2024 तक हम इसमें अभिलेख भेज भेज सकते हैं। इसके बाद ग्यारह दस दो हज़ार चौबीस से लेकर अट्ठारह दस दो हज़ार चौबीस तक तीन हज़ार रुपये लगेंगे। इसके बाद इक्कीस दस दो हज़ार चौबीस से लेकर पच्चीस दस दो हज़ार चौबीस तक आपको पच्चीस हज़ार रुपये शुल्क देना होगा। ये ध्यान रखना दोस्तों, ये ऐसा नहीं होना चाहिए। और इसके बावजूद भी यदि आपका डॉक्यूमेंट्स नहीं पहुंच पाते तो आपकी जो क्वालिफाई हुए हैं इंटरव्यू के लिए आपकी वो ऑटोमेटिक निरस्त कर दी जाएगी योग्यता, ठीक है, ये ध्यान रखना। अंग्रेजी सब्जेक्ट की जो लास्ट डेट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि आठ दस दो हज़ार चौबीस, मतलब आज की डेट में तो आपका रिजल्ट आया है, उन्नीस दस दो हज़ार चौबीस तक आप, सॉरी उनतीस दस दो हज़ार चौबीस तक आप इसमें अभिलेख भेज सकते हैं। इसके बाद तीस दस दो हज़ार चौबीस से लेकर छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक तीन हज़ार रुपये हैं। सात ग्यारह दो हज़ार चौबीस से लेकर तेरह ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आपके तीस हज़ार रुपये लगेंगे। ऐसे इसी तरीके से सभी सब्जेक्ट की समय सारणी निर्धारित की गई है। ये सिर्फ ये आपकी जो डेट है वो बिना शुल्क के साथ है। और इसके बाद तीन हज़ार रुपये के साथ यहाँ पे डेट दे रखी है, जैसे कि गृह विज्ञान है ग्यारह दस दो हज़ार चौबीस से लेकर अट्ठारह दस दो हज़ार चौबीस तक तीन हज़ार रुपये रहेंगे। तो दोस्तों सभी लोग भेज दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आए, क्योंकि ये सेकंड लास्ट स्टेप है। इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा और इसके बाद आपकी फाइनल ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो फिलहाल के लिए ये नोटिफिकेशन आज की डेट में ही जारी हुआ है और अच्छा किया इन्होंने पहले से बता दिया ताकि बाद में आपको कुछ प्रॉब्लम ना आए। तो आज के लिए बस इतना ही है, फिर से मिलेंगे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।